नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। यहां आप सभी के साथ बात करने वाला हूं एक ऐसे स्टॉक के बारे में जिसके नंबर आए और रिजल्ट के बाद शेयर में आई है बढ़िया गिरावट। चार परसेंट तक शेयर टूट गया और रिजल्ट बहुत ही खराब थे। उसने अपने सेक्टर को भी गिराया है, लेकिन यहां से आगे की परफॉर्मेंस कैसी रहेगी उसको समझेंगे, जानेंगे, क्योंकि देखो जो होना था वो तो हो चुका है। आपके पास पहले था, अब मैं वीडियो बना रहा हूं, नुकसान आप देख चुके हो, लेकिन आगे क्या करना है वो सबसे बड़ा सवाल है कि भाई मैंने इन्वेस्टमेंट पर्पस से लिया है, मैं क्या करूं, मैंने ट्रेडिंग पर्पस से लिया था, मुझे तो लॉस हो गया, अब मैं क्या करूं, या फिर मैंने तो मीडियम टर्म पर्पस से लिया था, मेरे को लॉस हो गया है, मैं निकल जाऊं, रखूं, क्या करूं क्या ना करूं, क्योंकि कंपनी ने डिविडेंड भी दिया है और डिविडेंड कंपनी ने अच्छा खासा दिया है। तो शुरू करते हैं एक एक करके सारी चीजों को कवर करना। सबसे पहले स्टॉक का नाम IOC यानी Indian oil corporation limited, IOCL। अब इस कंपनी के रिजल्ट्स आप देखोगे तो रिजल्ट्स में आपको कहीं से कहीं तक कुछ भी अच्छा नहीं लगेगा। अगर एक एक करके सारी चीजें आपके साथ कवर करूं तो सबसे पहले तो आता है मुनाफा। कंपनी का मुनाफा रह गया है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे आधा, ऑलमोस्ट चालीस परसेंट की डिप आई है कंपनी के प्रॉफिट में। आठ हजार चौसठ करोड़ से मुनाफा घटकर चार हजार आठ सौ करोड़ का रह गया है कंपनी का मुनाफा। तो प्रॉफिट में काफी बड़ी गिरावट देखने को मिली है। वहीं अगर इसका अनुमान देखा जाए तो मार्केट बोल रहा था कि प्रॉफिट घटकर तो आएगा, लेकिन इतना नहीं जितना आ गया है। बाजार मान के चल रहा था कि आठ हजार साठ करोड़ के मुनाफे के सामने सात हजार पांच सौ सत्तर करोड़ का मुनाफा कंपनी पेश करेगी, बट कंपनी ने किया चार हजार आठ सौ करोड़ का मुनाफा पेश। तो बहुत ही ज्यादा अंडर परफॉर्मेंस देखने को मिली है कंपनी की तरफ से। अगले पैरामीटर पे चलते हैं, रेवेन्यू के। तो यहां पे कोई दिक्कत नहीं है, यानी कि कंपनी के प्रॉफिट में दिक्कत है, मार्जिन्स में दिक्कत है, बट कंपनी के रेवेन्यू आय टॉप लाइन में दिक्कत नहीं है। अगर मैं रेवेन्यू की बात करूं, जिसे हम टॉप लाइन भी कहते हैं, दो लाख तेईस हजार करोड़ के रेवेन्यू के सामने दो लाख बीस हजार करोड़ का रेवेन्यू पोस्ट करा है। थोड़ा घटकर आया है लेकिन अनुमान से बेटर है। बाजार का अनुमान दो लाख दस हजार करोड़ के रेवेन्यू का था, तो अनुमान से तो दस हजार करोड़ रेवेन्यू ज्यादा कराया कंपनी ने, लेकिन उसके बावजूद भी प्रॉफिट घट गया। उसके पीछे का रीजन है मार्जिन्स। मार्जिन्स में बड़ी गिर-, गिरावट देखने को मिली है। सिक्स पॉइंट नाइन फाइव परसेंट के सामने फोर पॉइंट सेवन फाइव परसेंट के मार्जिन्स रह गए हैं। तो ये जो मार्जिन्स में गिरावट आई है इसकी वजह से प्रॉफिट टूटा है आपका और रेवेन्यू ऊपर गया है। अब यहां पे मैं आपके साथ डिस्कस करूं बाजार का अनुमान, तो मार्केट मान के चल रहा था कि सेवन पॉइंट वन परसेंट के मार्जिन्स आएंगे, जिसके सामने फोर पॉइंट सेवन फाइव परसेंट के मार्जिन्स रह गए हैं। तो बहुत ही अंडर परफॉर्मेंस थी। अब हमने क्या क्या डिस्कस कर लिया, हमने टॉप लाइन डिस्कस कर ली, हमने नेट प्रॉफिट डिस्कस कर लिया, मार्जिन डिस्कस कर लिया। अब एक आता है ऑपरेशनल बेसिस पे, कामकाजी लेवल पे। कामकाजी लेवल पे देखा जाए तो वहां भी दिक्कत है। टैक्स वगैरह सब छोड़ दो, कामकाजी लेवल पे यानी कि मैंने माल बनाया, मैंने माल बेच दिया, अब मेरे को कितना पैसा बच गया, बाकी टैक्स बाद में दूंगा मैं, एडजस्ट बाद में करूंगा, सैलरी वाली सब बाद में, डेप्रिसिएशन बाद में। अब मेरा कामकाजी लेवल पे क्या हो रहा है, कामकाजी लेवल पे दस हजार चार सौ करोड़ का मुनाफा आया है।
कम है ये, क्योंकि लास्ट क्वार्टर देखो तो 15,500 करोड़ का था, तो 15,500 करोड़ के सामने 10,400 करोड़ का रह गया पहली बात, और बाजार अनुमान लगा रहा था 14,700 करोड़ का, तो उसके सामने तो काफी बड़ा डिप है। तो इसीलिए इस कंपनी के रिजल्ट के बाद स्टॉक के प्राइस में भी आपने देखी एक पिटाई, साढ़े चार परसेंट शेयर गिरकर बंद हुआ है। अब अगर आप नोटिस करें तो साढ़े चार परसेंट शेयर टूटा है एग्जैक्टली सात रुपए नब्बे पैसे का। अब सात रुपए नब्बे पैसे के सामने कंपनी ने सात रुपए का डिविडेंड दिया है। सात रुपए नब्बे पैसे के सामने मैं क्यों कह रहा हूं, जितना शेयर टूटा है उतना तो शेयर होल्डर्स को मिल जाएगा डिविडेंड। अब आगे क्या है वो सबसे बड़ा सवाल है, लेकिन हम सभी को पता है डिविडेंड जो है वो एक्स डिविडेंड वाले दिन शेयर टूट जाएगा सात रुपए। तो अब मैं आपके साथ प्राइस पे आता हूं। तीन पैरामीटर पे प्राइस को डिस्कस करेंगे, एक long term investors, short term investors और positional investors. Long term more than one साल का व्यू है जिनका, मीडियम टर्म होगा मेरे का, मेरा जिनका व्यू मोर देन सिक्स मंथ का है, और पोजिशनल मेरा मतलब होगा उनसे जिनका व्यू एक से लेकर तीन महीने तक का है। तो तीनों को अलग-अलग कैटेगरी में मैंने डिफाइन करके स्टॉक को डिस्कस करूंगा। पहले कंपनी की तरफ से कुछ गाइडेंस भी है, वो भी देख लेते हैं। Company approved investment of 1304 crore rupees as equity for implementation of 1 gigawatt install capacity for RE। तो ये कंपनी ने एक अनाउंसमेंट भी करी है। अब चलते हैं शेयर के भाव पे। 168.85 पे आ गया है शेयर का भाव। IOCL स्टॉक की बात करें तो आज साढ़े चार परसेंट घटा है। अब टेक्निकल टर्म्स पे आता हूं मैं। देखिए कंसोलिडेशन चल रहा है एक, और कंसोलिडेशन में जो बेस है स्टॉक का वो है 155 का। तो पहले बात करते हैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स से सिर्फ इतना कहूंगा, मेरे को ऑयल मार्केटिंग कंपनियां अच्छी लगती थी, लेकिन मैंने आपके साथ IOC, BPCL, HPCL सारे डिस्कस करे हुए हैं। सबसे प्रेफर्ड पिक हमारी BPCL थी, जहां मैंने चार सौ साठ रुपए से आपके साथ डिस्कस किया था, छह सौ रुपए तक आया। उसके बाद मैंने कह दिया ये बिना बात के भाग रहा है, वैसी कोई ग्रोथ तो है नहीं, कोई लोग ज्यादा तेल तो पीने लगे, गाड़ी तो उतना ही तेल पी रही है, तो फिर ये शेयर क्यों भागे जा रहे हैं बिना बात के। तो मेरा मानना यह था कि कच्चा तेल आपका बढ़ रहा है, दिक्कतें आ रही हैं, सरकार जैसे ही जीत जाएगी या फिर इलेक्शन खत्म हो जाएगा उसके बाद कच्चे तेल के दाम तो जिस हिसाब से बढ़े हैं, पेट्रोल के दाम भी बढ़ेंगे, तो इन कंपनीज को मुनाफा होगा। अभी बेशक दिक्कत हो रहा है, तो ये सारी चीजें जरूर थी। अब मेरा मानना है कि स्टॉक में आपको चाहे शॉर्ट टर्म हो या मीडियम टर्म, यानी कि तीन महीने वाले या छह महीने वाले, उनके लिए तो मैं दूंगा एक स्टॉप लॉस, और वो स्टॉप लॉस दूंगा मैं थोड़ा सा डीप वन हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज का। अगर ये 149 ब्रेक करे तो आप दोनों लोगों का स्टॉप लॉस ट्रिगर हो रहा है। वहीं मीडियम टर्म यानी कि सॉरी शॉर्ट टर्म जो इनका एक से तीन महीने का व्यू है, इस बीच में अगर स्टॉप लॉस ब्रेक ना हो और ऊपर में एक सौ छिहत्तर, एक सौ अस्सी रुपए का भाव मिले तो आप पोजीशन को कट कर सकते हैं, क्योंकि 180 का लेवल जब तक पार नहीं होगा तब तक दिक्कत है, और एक बार 180 पार हो गया तो फिर बड़ी तेजी बन सकती है। और जो मीडियम टर्म इन्वेस्टर है यानी तीन से छह महीने वाले, उनको लेवल ध्यान में रखना है 176 का, वो निकलेगा तो फिर फ्रेश तेजी आएगी। अदरवाइज आप भी स्टॉप लॉस 149 का या फिर 155 का छोटा स्टॉप लॉस लगा के भी कैरी कर सकते हैं। Long term invest sorry लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स की बात करें तो उनके लिए मैं ये कहूँगा कि एक डिविडेंड वाला स्टॉक है ये। आप पोजीशन हल्की रखिए, डिप आए तो उठाइए, आराम से बैठे रहो और डिविडेंड खाते रहो, बस वही है। कोई ग्रोथ में ऐसे रिटर्न्स तो मेरे को इस स्टॉक में दिखते नहीं है कि बहुत ज़्यादा रिटर्न दे दिया हूँ। हाँ, बीते कुछ समय में जरूर भागा है शेयर, लेकिन अगर मैं अभी भी दो साल पाँच साल की बात करूँ तो ऐसा कुछ नहीं कि बहुत ज़्यादा कुछ हुआ है, क्योंकि स्टॉक ने 2016 में भी एक सौ चौबीस रुपये दिखाया था। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए सारी की सारी डिटेल्स थी। होप आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.